रसनया भाव्यमाना मधुरामलतिक्त कटकशाय लवन रसा शडरितवाह प्रतुवंग दिर्ष्टी करना है मधुराज रसक ज्ञानों में रसनेंद्री के द्वारा रसनेंद्रिय के द्वारा हमे ज्यान होता है रसों का ज्यान होते हैं मीठा मधुरा आमल और तिक्त मिर्ची कटूं कड़्वा कशाय और लवन मरे नमकी अशडरितवाज करना शड़ रित्वां का तृष्टि करना भे तृष्टि करने चाहिए भावना बनानी उन्देख के मंतरार्त में भाशगार करते हैं मदुरादेयों यदा रसनय अनुभूयंते तदा ताजरिशान भूयंमान तव विशिष्टेशु वसंता जिरित्व देदेन भावनां पुरियाद भावनां पुरियाद यर्थूदेयों मदुरादेयों यदा मदुरादेयों को जब अब रसनिंद्र अनुभू किया करते हैं उसी समय उस अनुभूयंमान रसनिंद्र रसों में अनुभूयंमान तविशिष्टेशों मदुरादेयों वसंता जिरित्व देन भावनां पुरियाद वसंता जिरित्व देन भावनां करनी चाहिए मदुर्रस में वसंत्र दो किस्क्रम से करना केवलानांतु तेशा स्वभिनपदार तांतर रिष्ठत पेरा मनस पराव वृत्यापत्य हैं कि केवलन को व्रश का राते हैं अपने अंदर भूड़े हैं कि दोस्टावा यह जू दोगार वार कर को अपने से दोड़े हैं कई नेम के कडवा पनें ते में पीठा आवादी में, गुड में जीनी में, खटापन नीमभवादी में, इस प्रकार जा बालोग चलो नहीं रस भरें मण प्रावर्धुयपत्य मन से बारी वर्थि बन जाएगी मन जिसा अभेद वर्ति नहीं बन पाई इसलिए हमें रसों में जिष्टी नहीं करना है बलकि रस ग्ञान में जिष्टी करो पर सब्सक्राइन कहा है फिरो भीत है अस्या भावना यहां प्रत्य वर्तिया अभ्यास रुपतिन और यहां सारी भावना परत्याद के साथ अभेद अभ्यास करना रुप अने से तग इतरर निरोध deaf आयोगाद इतर कर निरोध करना उचिए तग नहीं होता अध़ेव रसना भावित्य विषेशन में इसे रसना जो है भावित्य विषेशन समझना चाहिए येना त्वगाज निष्ठानाम व्यावर्तिरपी फल ले इसे के द्वरा त्वगाज निष्ठ जो फल है उर ज्ञाने उनकी भी व्यावर्तिं भी स्पष्ठो उगा इस विशे में तंतराज नाव ग्रंत भास्पष्ठपई गही है रत्त द्वेपो भवेदेहो नवत्तम धातु रोम भीही संकल्पा कल्पतरवह स्वाधारारुतवह स्मृताहा देहो नवरत्त दीपो छटे मंत्र को उन्ने इस्तर से लिया रत्त द्वेपो भवेदेहो छटा वाक किता ना और नवत्तम धातु रोम भीही प्रगाई दिस सव्डधातू, तदकार रोम के सहीत सव्डधातू मिला करें नौ रूपा, इजो चीज हैं शरील के अंदर वेही नवरत ने शरील के अंदर आईसा अभेद करके चंतन करने कहा था संकल्पा कल्पतरव हो और आठवे वाकि में संकल्पा कल्पतरव की समान है और तेज में कल्प को द्यानम तेज बने मन उसे कल्प को द्यान करिश्टी करो जिसमें कल्पतरव हो रहा है मन में सारे संकल्पतरव हो गते है और आज के बाद कहा उनोंने स्वाधारा रतवा स्वामने अतात परे स्वार रसनेंद्रे आधार जिसका ऐसे जो सकल रसक ज्यानों को ले करके उनमें छै जित्वों को दुष्टि करने तंतराजनाव ग्रन्त में भी किसी शुर्थि को विस्तार करते हैं कहा रहा है स्वाधार पद कब कुछ लोग अन्य अर्थ करते हैं उसे खंदन करने के लिए शुरू करते हैं स्वाधार पद हैना कुछ लोग क्या राते हैं मुलाजाराधी ले लोग कर दिया फिर उनमें रिफों के तुष्टी गलत गलप ना हो जाएगी क्यों रसने इंद्री का सम्मंद क्या मुला दार से किसी चोड़ोगे वहाँ सब एक इंद्री को सभी चक्रम के साथ किसे समंद करेंगे इसने इसका खंडन कर रहा है जरूर यह तो उठाया कुछ लोग ऐसे व्याक्षान कर रहे हैं ग्याज चक्षते तीसरी पंक्ति तक यहां से पूरपक्षका पुरवस्तुत असे सिद्धांती बोलेगा स्वाधार पदेना दाकिनी याद योगिनी शट का आधार मुतानी सुशुमनाम दरगतानी शट चक्रानी उच्छनते स्वाधार पसे शक्ती का जो स्वाधार शक्ती उसका आधार में मुलाधा से लेकर के दाकिनी यादी जो योगिनी याए छे योगिनी च्छे चक्र के छे योगिनी दाकिनी लागिनी राकिनी है ना संकिनी यादी जो बनीवी है इन देवियों को ही लेना चाहिए शट का आधार बूता नी इन छे देवियों का आधार बूता सुशुम्ना के भितर पे रहने वाले शट चक्रों को आधार पदादी से गिरण करना चाहिए उनमें छे रूत के दुष्टी करो शोत बिधियों सुशुम्ना इल्धा पेगला आत्मकत चंद्रा को सुशुम्न नाहिमिदा और पेगला ने यंदा पेगला फेगला पेगला के चंद्रमा और σूरि थे नस दो रूतों का कारन है सुशुम्ना का संभंध और पिगला से अर्ता चंदरार उर सुरी से हुआ चंदरार सुरी स हुतनी का मतलREY गया घाल से हो गया अजो रुटार ओंगे समझ बन गया ऐसे कaroundङया करते लंबी चोड़ी तो चंदरार को सही होगे न अनमित काल आत्व का तकते अजितरुप मानना उचिते किति व्या चक्छते। मत्फेक्षपू प्रत्यशुर्थ्य cosmos ननु knife तो प्रत्यशुर्थय नुम्हें नुरुद,' नुभप्रत्यशुर्थ्य मानुप्रत्य। तब इसे स्वाधार पत्ति ऐसे करो जिससे स्वान भूय अमान रसपरक लक्षान कत्मी चाहिए तब पूरपक्षी कहेगा हमने तो भाद अमान बोल दियाना शानच पृत्ते है आतने पत्में क्या होता है? शानच पृत्ते होता है? लटरी लटा सात्र शानच हो स्वाना कीष्या शानच पृत्तों दकी को किया है? तब यहाँ थेकी पिर होना चैना तो भाद अमान शातन हो गया अ भाद में किंगे अधियान बोल दियाना उपासतिक अंदी आरहन भूयमान रसाभव तो वर्तमान का ले अनभोग नहीं यह सभा और से वर्तमान का ले उपासा स्मभ भी नहीं इसलिए हमने शचन्मार्त लिया ओ शचक्रष ले लिया ऐसे पूरवर्पक्षी कहता तोब से धाती कहता है अरे खा पीके बैठे होगे एक अबिने में तो खाये होगे उसके संस्कार अंदर नहीं है गया उसे ज्ञान नहीं आपके पास उज्ञान को लेकर वे तो उपास नहीं कर नहीं हमने वह स्थोका दिया ननुभावयमाना इदिशान चाहा वर्तमान काल कतनाद उपास्तिक काले अनुभूयमान रसा भाव हो पिदिचे न, अनुभवना, अनुभव, अनुभवा नामेव, संसकार आत्मना, तदानेंदे प्रिसप्पाद, उसे जित्रे अनुभव की हैं, वे सारे के सारे अनुभव, संसकार रूप से हर दम आपके अंदर है, तो उपासरा काल में भी तो रहेगा, स्वाधर स्वाधर स्वत्र्तिया करना, स्वम् मने आत्मा, आधारा नहीं है की भाषा में सम्वाई, हमारी भाषा में उपादानम, ये शाम, ऐसे वित्पत्य को, आत्मा है आधार जिजगा, अने चेतनी हैं, इन रसों के अनुभूतिका आधार, जिन का इसकोने, एस बर्व जिसका प्रकर नहीं है उसको तुम कहां से चोड़ोगे जब प्रकरनस्त मातों को जोड़ जाए, यहां प्रकरने श्री चक्र का अश्री चक्र में टाक नहीं हाजिए दिवेर का मतलब भी नहीं यहां कैसे तुम इसको जोड रहे हो कही अगले वाकी देख लो, जस्वे वाकी क्या है सीधा के श्री चक्र पूजनम जस्वे वाकिका अंतिम में क्या है मंत्र में श्री चक्र पूजनम का दो शरीर चक्र पूजनम नहीं का तो शरीर के चक्र के पूजा हो दी तब तो तो तुम्हारी बात मान लेते हैं यह नहीं है श्री चक्र पूजा की बात का है और श्रीजक्र के जो 180 प्रमुक्न देविया हैं उनमें तुट नहीड गहरें तो जो चख्रों की जो daw देविया उनको श्रीजक्र मे लिए आगे उनको आपके कह रहे बाद पुर्पक्षि खंदत करने के लिए आठ की इताह stoienen अनुपसित होने के नापे, स्वापज के दुवरा तत परामर्ष योगाद, स्वापज उनका परामर्ष करना बिल्कुल उचित महीं है, वाइत्य के रितु भेदे न, रस विवस्ता है हाग कत्रें न, और इतना ही न, आईरवेद पड़े होती तो मालम होता, आईरवेद में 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 भी रसों को रितुम के साथ दवस्ता धिरे हैं, किस रस को जादा खाना चाहिए, हर रितुम हर रस खालो, ख़ड रस में, ऐसा नहीं, इसरे पएदाय स्वादा होता है, आप झाओ आप ज़ादा हो जादा है, जेष्ट मास काल है, आम हो रहाए है, मिठाफल ज़ाय अब आगा सेवादी कम मिठे फल आएंगे मनि किस मौसम में किस तरगी चीजे रसम को लेना चाहिए और उसे फिलट फिर हो जाता है खान पीने में तो भीमारी आती है फिर उसे क्या दवाई करने चाहिए यह आयरवेज पुरी मता रही रोगो रोग है तो चाहिए न आयरवेज में रोग कारण और ओशदी उसे उसका उपाय बनाए हानो पाया हो उन रोगों का निवर्ति कैसी होगी और निवर्ति करने का क्या चो उपाया यह बताए इसी प्रकार हर शास्त्र चाहर मुख से प्रवरत होता है प्रवर्ति का इसे लिए रोग में भी आयता है प्रयकण में भी यह आता है हर चाहर शास्त्र रृति यही चाहरल को लेंकर की होता है इससे बहुद्ध्य के वाइद्य के ग्रंधों में भी देखिया आप अईरवेजदादी में रितु भेदे न, रस में वस्ता यहां खतन नहीं न, रस की वस्ता का खतन किया गया, इसलिए रितु संस्कार यह और अभेद असलिए, इसलिए आपके पास रस का संस्कार भी है, रितु का भी संस्कार है, जो उपास अमें बैट वे जो च्छेव रितु इखटे आ जाएंग पर क्या करेंगे आप उन रित्वों का आपके पास शंसकार, इस समय भले व रित्व नहीं है इच्छे उके रित्व, इसी प्रिकार इसमयों खाने रहे, छे रसुप में इच्वादनी चक्राओं, इसमयों को रहा से रस्ज्यान हो गया, ज़र रस्ज्यान का संसकार तो है, अभेदस युक्तत्व आच्छा, एवं रित्व प्रिकार से व्याख्य करने से सबकुछ प्रकरणाजी वस्तित हो जा रहा है, तो शाखांत्र मूलक तनमिति अप प्रसंगाच्छा, शाखांत्र को ले करगे, तनमूलक अनमिति बना करगे, यहाँ बर जोडनी की प्रसंग करना उचित नहीं है, अप्रसंगाच्छा, इहाँ इत्रही नहीं लेकिन प्रकरण वस्तित सीधे आगे अंत्र में चली जगे न, पीच की सारी बाद चोड़ दी है, तो स्वें चोड रहा है, यह अश्व गजानाम परिखा मंडप योश्च भावर उपसंगारह, प्रकरण इसलिए अश्व कर, और जो इंद्रियों के विशे हैं, यह हाती के समान, गोड़े, इंद्रियों जो गोड़ों के समान है, और विशे हाती के समान, कि विशे ही तरह जल्दी हटते नहीं, इंद्रियों जटवट भागते, इंद्रियों चंचल है, वस्तों सामने रहता है, इसलिए वस्तों को का दिया हाती के बरापर और इंद्रियों को का घोडों के लिए जब इंद्री विशेश ले लिया और इंद्री विशेश का विशे को ले लिए इसे इंद्री सामानी का दिरिष्टी और विशेश सामन का दिरिष्टी भी तो अवरनम करना चाहिए उसके इ परिखा, गोड़ों में किसकी दिष्टी करनी है, परिखा का दिष्टी है, इंद्रियों में गोड़े, गोड़ों का दिष्टी परिखा में, और विश्यों में हाती हाती में मंदप, मंदपयोष्च, तो श्रियंतर में लेना है, सब जोड़ना है, मंदपयोष्च, भावना पुपसंदार, इनकी भावना को जोड लेना चाहिए, बस तो परिखा कार्थ होता है, तो यह युक्त सब, जल युक्त जो तालाब जेसे है, यहाँ पर इश्रिंद्र में क्या है, चकुर चकुर बनाना अपने परी दी, उसको परिखा का, और मंडप है, मंडप में इश्रिं इसलिए विश्यों की स्थृता को लेकर हाती और हाती का दृष्टिक कर दे उनना अंत में अंदार, सेंद्रियों में गोडे किसनी गोडे कर चंचलता को देखते हुए परिखा है, मनें जल परिधी में, किस तर सा भेद भावना करनी चाहिए, यह उपासर और भी, जो यह नहीं कहा हुआ, पहले बोले था न, जो कुछ बाते कुछ ऐसी हैं, जो यह नहीं कही गई गई है, अने तरसम नहीं लाएंगी, काता हुए, वो यह यह पर दिखे दिखे दिख्टानतिय है, जो लाग कर के जोड़, ज्यानम अर्ग्यम जेयं भविर ज्याता होता, ज्यात् अर्गी से लेना है, विशेश अर्गी को लेना, ज्याम में विशेश आर्गे को ज्यानम जेयं गेयम भवि जितने भी किये सब को में हविश्का दृष्टी करना ज्यान में विशेशार के दृष्टी गेयों में हविश्का दृष्टी और ज्याता में होता का दृष्टी करके जीवन रुवियर्गी का संपादन करना यही क्या है श्री चक्रपूचन है इस प्रकास ज्याता ज्यान और गें ये दिवी तिरपटी रुपन भासित होने भेल भासित होगे होते भी इन तीनों का अभेल भावना करना वास्तव श्री चत्रपुजा है ज्याता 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 अपने आत्मा ही ज्याता है इसी को विशेशारग्य द्रिष्टी इसो क्या करना है द्रिष्टी इसमें होता का द्रिष्टी करना किसे होता का सिर्ष्टी है और ज्ञानम अर्ग्यम ज्ञानमे विशेशारिक्य दृष्टि और ज्ञियं जब अविस्तितं मियर जुई के शस्यान है शाख्तिर संवन्मlaud inconsum और इन तीनों का तेशामेगी करन, इन तीनों का अभेद भावना करन, ये शिव चप्ण ज्ञान शब्द, ज्ञान शब्द से सरुबूत आत्म ज्ञान नहीं लेना, आत्मा सरुब ज्ञान नहीं लेना इस जान अप्र हो आदेना तिर्पुटी में आपन कोई है वो गता पटा बता जान लेना घटा आप जान ओटा। अरए कर ते पूजा शामगरी परा मुझेश होते हैं पाफसनल नीजाय सब कुछ कर देती हैं जहन कें बंदितरों पांच गांपना कें पहले जमन लोआ पंचपातर नाम पंच पातर नाम क्यों पर जोटें पांच पानना बेर पानः बर्ट रा इसमें पहलना अलग है आज हम नहीं जले तो इसमें क्या-क्या डालना विदी है वो सुने पांचों में जल अलग-अलग होता है और पांचों में क्या डालना अलग-अलग चीज़े हैं डालने की लिए उनको डाल के तियार करनी पुड़ती है इसे क्रम से रखना है भूते कैसे आपने अरकी बोल दिया और दे दिया पांचों में पांच पातर होना चाहिए उसे जल में सब सामगरी एक ही है अरे सारे देवतत होई तो खाएंगे पीमे है अरकी सामान ये पाती सामने पैर दोना है ये पैर दोना है पाती से अरकी से जो मुग को अशुदी करनी है आचने उसे मुग में डा दिया जाता हात में जिया आचम निया उनको पीने कि लोग पत्री है तो पत्री डालेगे हाथ में अपरी में डासकते हाथ में पत्री क्यों बैठी है पीछे में धर्म केले करने कारम करने तो बैठी है दो परेख दऴेर आपने केले हाथ में ठोड़ा तो आप आपनी तो पीएगा अजस एक मामें चारम केलेगे हाथ में देख बहुता जांता को देखने ख इसे की अंगा में हो देख लेका एक मोर्टन की ज़ं़री ख शलमाना घंगा में ठक सता इए तो इतने तो अशास्त्रि विधी में चले गए शास्त्रि विधी त्याग दिया इसे बड़ा और दोस की नहीं लगए तो अचमन क्या मतलब रिगा दोस लगे गए जोलता अब विधी पूरोगा अचमन करती है थे पांच पात दाने का सामर्त नहीं है गरीब है कोई चलो एक लोटा में कर दिया भावना कर लो कोई बात नहीं वो सब तो माफ भी हो जाएंगे यह तो बिल्कुल गलत ना जो हाथ में लेने की पीने की बाद उसको सीधा अच्छी हम में लेवरी में आपाने अरवने में वडाद ही अच्छु अदर यह लोग वडाद हम उसके से इतियों नहीं अच्रा यह तो नहीं करती हैAI इसाना भूझार कुलिगा में आख्या उसकार त देने वालें को यह तो नहीं में रहें हो जज्वाने fill शुद्र आर आपने पुजा नहीं होगी कोई बात नहीं हो इना इसे शोदर ब्रामन से नहीं कराना ना देंगे इतने लोग वहाँ पर कट रही जीज़ों होड़ा से घिजर घिजर नहीं पसंद कर जो परमपरा हमारे वहाँ परसीद वईदिक परमपरा के अनसा जो विधी है उनको पाना करना पड़े को ब्रामन गर आएगा अजी सब्रे के टाइम आए तुर संध्या कर रहेंगे उसको संधया की जीत रहा हो कुछ बजा रहें पर जो कि अपर है किसी आपी कर आया होगा मानिव गुटर कर्के आए अग्या संधय की तो रहा है हम्ने आप्र प्रम परिवारत में था कि देखा हुँआ बता रहा हो को अब्र पूजा सामगरी पर रहो ये शब्द बाय विशे मात्र पर रहो विशे सामा ने पूरे विशे उपको ले लिए यावान इदंता विशे है असमा सर्वोपी हविश्क्वेन शुर्दव निर्दिष्था हा कया मना जितनी भी इदंत याविशे बना ले तर यहायाया करके संसार कुछ भी आविशे बनाते हो तो सभी चीजोंको शुर्ती मैं हविश्क्व रुद जिवो जिवो से Ainन instruct के सारे संसारे इक दूसरे गन बना उब यह विश्क्वह रिएै, ति शुर्टी में समस्त्य परमा आता कि अधन == इत्ले विशेष अर्गी परत्याँ इसलिएji आर्गी शब्ण सामा नियनियों भी अधनी जो बाता है विशेष अर्गी परत्या अर्गी परत्या sulphलría। अर्गे साम्मानी शक्त को विशेशार के अर्थ में संकोच करना पड़ेगा उच्या देवत दाक्तु लिंग किस देवता भी पुझा करने इससे आप जो हवन कर रहे हैं इस तरह से इस हवन होगा न यह आप ज्याता होता हो गए आप विशेशार के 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 वि जिवन में जो चैतनी के आुटियां पढ़ रहे हैं ये सारी चीज़े कहते क्या है रुपा देवता के लिए अरपन हो रहा है ये मंतर में को नहीं कहा गया कहते है प्रसित प्यात मफ्ता प्रसित ये बात तो रे ज्यान किसको हो रहा है चेतन को हो रहा है किसका ग्यान हो रहा है विशों का ज्ञान हो रहा है और जित्ति किसको मिल रही है चेतनी कोई मिल रहा है इस वर रही बात प्रसित होने की नाते अलग से मंत्र में देवता का नाम नहीं दिया है ने अहंता विशियो ज्याता अहंता विशियो ज्याता पूजा कहा अहन्ता विशेक्जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज नाम रूप अनुशंधान पूरोगा जाता, ज्यान और गेंगे, भेदक कौन होते हैं नाम और भुख ये उपाधी भेदक है इस उपाधी का उनसंद्धान मत करोगा उपाधी का महत्व खतम करतों क्या हो जाएगा, सब का भेदर उपाधी तो एक ही चेतन चेतनी में उपाधी को ले करके इसको ज्ञान, इसको ज्याता, इसको ग्यें, इसका जा रहा है नामर उपाधी उपाधियों के अननसंधान पुर्वगम ना करते हुए चिनमात रुप से भावना करने का यहां विधान किया गया है तंत्रे भावे लुढंत पूजन पुदार तस्तु तंत्र और लोक में अंत्रे पूजन शब्दगार्थ में भी हम पूजा करते हैं पूजनंग रियदे, पूजनंग रिश्ये, संदप करते हैं लो तो पूजनंग शब्दगार्थ क्या है? तंत्रे के नुसार अलग है और आम लोग के नुसार अलग है तंत्र में क्या है वहाँ भाव में लुट प्रते हुआ क्रिया प्रदान ले लिया हुआ भाव मने सित्र क्रिया का नाम भाव होता है और भाव में लुट प्रते की गही है यह मानते कि उसका निशकुर्ष्ण के लिए का ओमरेट करने लिए भावे लडंत पूजन पतारता om तिहितनों कि अभफेध बताता जा頭 अधेर्ध विभावन को भावन आक्रणता को नहीं वताता करने बताता इसलिए यहां विधी कर दी गई है लोग के ही विशेशार्ग जलब बिंदवादे नेवेद देशिया स्वात्न श्चत देवतायम समर्पन समंदेव पूजलब पूजन का मतलब गया है जो विशेश अर्गिय जलब बिंदवादी है इनको और नेवेद फल फूल मिठाये आदिव अगेरा इनको देवताव को समर्पन करगे अप्रे में समर्पन करने करना पूजा हो है उनका पूजन इतनी है अभेद करना नहीं वहां यहां भी अभेद क तंत्र में अर्थ अभेद है इन तंत्र में अभेद की भावना में बदाई थी उसको शुक्त में भावना विधान कर दिया है और लोक में अभेद का भावना है यहां भेद पुरगी से कल्वेवार होगा है तत्वेद प्रकृते पी इसरे उसी प्रकर यहां प्रकृत में भी 13 चिता सा तीनों का चैतनी के साथ में तदात्व शीवत तठथ उचित्त script, तदात्व करता हूँ अभेव भावना करना ही यहां bigors और अनुकूलकूलकृतिव कर्म करें उससी का नाम यहां विभावनमत्र शथ से कहा गया है विभावन सेव पूजन पदार पत्वे विभावन पूजन और अभेदिन विभावन शब्द करत पूजन पदार के साथ अभेद जिंतन करोगे विभावन पूजन तोन शब्दों को पुरियायवाचेदी मानते हो तो अभेदन विभावन आंतर आपत देत हो फिर तो अभेर पुरक और भावना करने के लिए अलग शब्ट प्रेव करना पर जाएगा तेना करनी लुदंत श्राउ ता इसलिए शुरती में करन में श्री चक्र पूजनम यहाँ जो पूजनम शब्द है शुरती में उस पूजन शब्द को भाव में लेकु नहीं लेना, लुट जो नले करके करण में करदेना, करणाजी करण योश्चा, सूत्रे, उससे लुट करदू, तो करणे लुडंता, श्रवता, पूजन शब्दा, पूजा अनकुल, कृति विशिप्पन, अर तरिकला है, पूजा अनकुल, अभेद पूजा कहते हैं, इस बात में, अभेद पूजा करनी है, तो अभेद पूजा ही होती है, और अगरी में संपाधन किया जाता, पूजा अनकुल, कृति विशिप्पर एलती, जो तनाया, एकी करण में योश्चा, इसी बात को उतंतर राज्चिसक्रंत में, एकी करण में ही रितां का इसी को संकेत करने के लिए श्लोक में एकी करण में योबात जोड़ कर कहा गया है, इस प्रकार से दस्वा वाक्जा पूरा, अग्यार्य वाक्ट, नियती स्रिंगारादियो रसा अनिमाद यह, नियती ही एक है, स्रिंगारादि रस, एक क्यों मिला कि दस, नवरस होते हैं न स्रिंगारादी नवरस होते हैं साइटी में, उन नवरसों का यह जिवन में अने प्रकार वार में प्रयोग होता है, कभी भय हो रहा है, कभी भीवस दर्शन हो रहा है, कभी घबरा रहा है नादमी, संसार में सुखी होता है, कभी जुखी होता है, इन नवरस का अनुजी हो और आप दससिति कहां से कह दिया अनिमादी दस कहां से कह दिया करें दो और जोडने पड़ते हैं जो लोक बवार में माना गया है इन दो के बारे में आप देखना चाहें अगला प्रियोक प्रकरण में नीचे दिया देखिए क्रम भी गिनाया इनोंने पांचे, साथ, नुवी पंगति नीचे से, मिला, अनिमा सिध्ये नमाहा, फिर थोड़ी से बोले, लगेमा सिध्ये नमाहा, महिमा सिध्ये नमाहा, इशिता सिध्ये नमाहा, दाकामे सिध्ये नमाहा, यह तो पांच छे वही क्रम से बोल दिया, दो दो चार दो छे हो गए, य इच्छा नया जोड़ा है, भुक्ति सिध्य नमा यह आठ में से नहीं है, ठीक है? इच्छा सिध्य नमा यह आठ में से नहीं है, यह दो अलग जोड़ा है, उसके प्राक्ति सिध्य सात्मा है, स्वरकामी सिध्य को आठमा, आठ सिध्य जो प्रसिद्व आठ लेली, इसमें द प्रारद्ग्न में प्रारद्ध। उसमें आपने पहला से दिश्टी का ह। नियति और श्रिभारद्ग्न में करम से अगर प्रव्यृतहाईक। आ हम आगे है मैं emoc bathrooms प्रव्यृति के मामला है. ऑशमें सिर्ष्टिक्त का मामलाई है. और अपहीं पढ़ेंगी. इस चीज़ों को प्रविधी में जाएंगे इनको जोड़ करके पहले इस मूल अर्थ समझ ले भिर प्रयोग में जाएगे सिवरी के बाद है ना सिद्दां के बाद करे हो नियती मने प्रारदम में का स्रंगार आदयो नवा कुल हो गया दस स्रंगार आदयो कह दिया ना आदी से क्या है वो आधिपद से आधिपदात जिनारे देव करे भयानक एक रस तीसरा एक को तो ही मूल में है स्रंगार रस प्राला दूसरा हो गया भयानक रस तीसरा रोदर रस रोदा विशब भेंकर चौथा भीबस एदां गंदा संदा बेल देट की घरना हो जाए यह से जला हो शरीव है चम्रा उदरना हो आए जला हो देट की आदमे घबरा जाए भीबस दर्शिव और इसके बाद भीबस के बाद हास हास नहीं हासी रस आजकल तो नुमर कलेब इंटरनेशनल संस्ता है अनके कामी हासा ना हासा नहीं जाते है चके चलगी बीदेश में चाहर चलगी आजकल पुड्डे पुड्डे जाओ निवान भी ग्रूप में खड़े हो जाते हैं बगीचे में हा सीरह और इसके बाद वीररास करोणारस अखहतरस और शांद रस ये परिग्दाहा इनको गिनाई लगा ये तेशां दशा नां क्रमेना अनिमाली सिद्धी दशा का अभेदा इन दसों का क्रम से अनिमाली सिद्धी दस के साथ में अभेद चिंतन करना चाहिए